वाला हूँ सीजनल पनीरी के बारे में। सीजनल पनीरी ये आपको नज़र आ रही होगी, ये Petunia का एक पौधा ही है। तो जो है ये काफ़ी पुराना पौधा है, बीज गिरे हुए थे पहले से, तो ये ग्रोथ हुआ है और ख़ुद ब खुद जो है ग्रोथ हो रहा है बहुत ही ज़बरदस्त। और ये बहुत ही हेल्दी है, इसके ऊपर फूल चेक करें कितने ज़्यादा माशाल्लाह। तो ये बहुत ही खूबसूरत ग्रो भी कर रहा है और ये बड़े गमले में एक ही पौधा लगा हुआ है, तो बहुत ही खूबसूरती से ग्रो भी कर रहा है, बहुत ही अच्छे फूल भी आ रहे हैं इसके। तो मैं इसकी आज कुछ केयर आपको बताऊंगा। जब आप पनीरी लेके आते हैं, लगाते हैं, तो आपकी पनीरी जल जाती है, मर जाती है, ख़राब हो जाती है पौधे। तो क्यों ख़राब होती है ये मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें, ताकि इस तरीके की नई नई वीडियो आप तक पहुंचते रहे। तो दोस्तों आज पहला रोज़ा भी है, तो सब भाइयों को रमज़ान मुबारक का पहला रोज़ा मुबारक हो। तो दोस्तों वीडियो शुरू करता हूँ। दोस्तों जब आप लेके आते हैं नर्सरी से ख़रीद के पनीरी वगैरह या पौधा बना हुआ ख़रीद के लेके आते हैं, तो वो कब और किस तरीके आपने लगाना चाहिए। दोस्तों ये जो पौधा पड़ा हुआ है ये तीन से चार घंटे की इसके ऊपर फर्स्ट टाइम की छाँव आती है और उसके बाद तीन चार घंटे इसके ऊपर धूप आती है। तो बहुत ही प्यारे फूल भी आ रहे हैं इसके ऊपर, बहुत ही ज़बरदस्त ग्रो भी कर रहे हैं। तो इसको मैंने क्या चीज़ें डाली हैं, आप किस तरीके लगा सकते हैं, मैं आप प्रॉपर तरीका इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले आपके पास बालू मिट्टी, अच्छी मिट्टी होनी चाहिए। उसके बाद डीकम्पोज पत्तों की खाद, डीकम्पोज गोबर की खाद, प्लांट फॉर खाद, ये चीज़ें आपके पास मौजूद होनी चाहिए। जब भी आप पॉट में लगाएं, पॉट किस तरीके मटेरियल तैयार करें, ये इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ। तो वीडियो को एंड तक वॉच करना है आपने, ठीक है। तो ये आपने काम करना है, तीन चीज़ें आपने मिक्स करनी है। मिट्टी जो है ज़मीन पे आपने मिक्स करके पॉट भरना है। उसके बाद आपने क्या करना है, इसको आपने लगाना है, फुल आउटडोर लगाना है आपने, छाँव पे बिल्कुल नहीं लगाना। एक से दो घंटे की छाँव हो तो कोई बात नहीं, चल जाएगा, लेकिन फिर भी इसको धूप लाजमी चाहिए होती है। फर्स्ट टाइम की धूप जो है इसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो जब आप लगा लेंगे, फुल आउटडोर रखेंगे इसको, आपने पानी इसको किस तरीके देना है वो मैं आपको तरीका बताता हूँ। तो दोस्तों जब आप नर्सरी से आपको ये पौधा जो है बीस रुपये का भी मिल सकता है, तीस रुपये का भी मिल सकता है, पंद्रह रुपये का भी मिल सकता है। एक थैली में होते हैं, प्लास्टिक की जो थैली बनी होती है प्लास्टिक वाली, तो वो आप उसमें आपको मिलेगा।
तो ये जब ये पौधा ये ख़ुद ब खुद ग्रो हुआ है, मैं मैं नहीं कहना चाह रहा कि मैं ख़रीद के लेके आया हूँ, ये ख़ुद ब खुद ही ग्रो हुआ है। और माशाल्लाह देखें कितने ज़्यादा फूल हैं इसके ऊपर, बहुत ही खूबसूरत फूल है इसके ऊपर। ये देखें, पहले जो है ना फूल काफ़ी सारे मैंने उतारे भी हैं, वो जो है ब्राउन हो चुके थे और ख़राब हो चुके थे। अभी दोबारा इसके ऊपर फूल आ रहे हैं, ठीक है, बहुत ही भर के फूल आ रहे हैं। तो ये पॉट इसने पूरी तरीके से भर लिया है। तो जब भी आप बड़े पॉट में लगाएं तो आप एक ही पौधा जो है एक गमले में लगाएं, तो ये काफ़ी बड़ा हो जाता है माशाल्लाह, काफ़ी फैलाव में आता है। तो इसकी जब आप लगा लेंगे फुल आउडर, तो पानी देने का जो तरीका है, इसको पानी आपने एक टाइम वाटरिंग करनी है, ठीक है, भर के वाटरिंग करनी है फुल भर के। तो जब इसकी मिट्टी थोड़ी सी भी खुश्क होनी शुरू हो जाए, उससे पहले आपने पानी इसको दे देना है, ठीक है। बिल्कुल थोड़ी सी नमी हो मिट्टी में तो आपने पानी जो है, मिट्टी जो है वत्तर वाली हो तो आपने पानी इसको दे देना है। तो बहुत ही खूबसूरती से आपका पौधा जो है बेहतरीन ग्रो करेगा। इसका Petunia नाम है, इसे Petunia कहते हैं। ये मौसमी पनीरी होती है। ये देखें, ये एक साइड खाली रह गई है, लेकिन ये आस्ता आस्ता से इस तरफ भी आ रही है। ये देखें मट्टी में थोड़ी सी नमी है, ठीक है। इस तरीके मट्टी हो तो आपने इसको पानी जो है दे देना है, ठीक है। हल्का सा पानी देना है। अगर मट्टी ज़्यादा नमी वाली है तो आपने हल्का पानी देना है। अगर मट्टी बिल्कुल खुश्क होने शुरू हो गई है तो आपने पानी जो है भर के इसको वाटरिंग कर देनी है। तो बहुत ही खूबसूरत पौधा है, तो इसको आप अपने घर में लगा के एंजॉय करें। अभी मौसम है, अभी आप लगा सकते हैं बहुत ईजीली, ठीक है। आप अपने घर में ग्रो कर सकते हैं इसको। तो आज की वीडियो उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आई होगी। मिलता हूँ किसी नई वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों।